आज के वीडियो में हम आपको 20 ऐसे Investment Plans के बारे में बताने वाले हैं जहां पे निवेश करके आप बहुत अच्छा रिटर्न पा सकते हैं। हर किसी का रिस्क लेने की कैपेसिटी व टारगेट अलग-अलग होते हैं, इसलिए आज के जो भी प्लान है वो Zero Risk से लेके हायर रिस्क तक है। अतः अपने रिस्क व टारगेट रिटर्न को ध्यान में रख के ही इनमें से किसी भी प्लान में आप इन्वेस्टमेंट करें। इन्वेस्टमेंट व रिटर्न के लिहाज से देखें तो Stock Market सबसे पहला ऑप्शन है। हालांकि इसके बारे में थोड़ा भी आपको जानकारी है तो यहाँ से रिटर्न की कोई लिमिटेशन नहीं है। और यदि आपके पास Stock Market की कुछ खास जानकारी नहीं है तब भी आप ब्लू चिप कंपनियों में इन्वेस्टमेंट करके 15 से 20% आसानी से रिटर्न पा सकते हैं। Stock Market में निवेश करना चाहते हैं तो आपके पास एक डीमेट अकाउंट होने चाहिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में हमने दे रखा है। लिंक से फ्री आप डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और यदि आप डायरेक्ट Stock Market में निवेश नहीं करना चाहते हैं तो आपके लिए बेस्ट होगा Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट करें। जब आप Mutual Fund के द्वारा इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपके पैसे को मार्केट के एक्सपर्ट द्वारा Stock Market में निवेश किया जाता है, जिससे आपके रिस्क कम होते हैं व प्रॉफिट के चांसेस बढ़ जाते हैं। रिटर्न की बात करें तो वो Mutual Fund से एवरेज आपको 15% का एनुअल रिटर्न मिलता है। Mutual Fund में भी निवेश करने के लिए आप डीमेट अकाउंट से इन्वेस्ट कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ETF यानी कि exchange traded fund mutual fund का ही एक अग्रणी रूप है जो कि डायरेक्ट मार्केट में ट्रेड करता है। Mutual Fund का प्राइस ट्रेडिंग डे की इवनिंग में अपडेट होता है, जबकि ETF के माध्यम से आप लाइव मार्केट में बाई व सेल कर सकते हैं। ETF के बारे में अधिक जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में और आई बटन पे आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। जब कोई कंपनी Stock Market में लिस्टेड होती है तो उसे IPO के थ्रू लॉन्च किया जाता है और IPO के जरिए आप महज एक वीक में ही अपने पैसे को डबल कर सकते हैं। हालांकि इसमें रिस्क भी है, परंतु बढ़िया कंपनी के IPO में यदि आप सब्सक्राइब करते हैं तो आपको प्रॉफिट होने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। गारंटेड रिटर्न के लिए यदि आप Fixed Deposit के समान कोई इन्वेस्टमेंट चाहते हैं तो NCD आपके लिए बेस्ट हो सकता है। NCD एक प्रकार से गारंटेड रिटर्न देता है जो कि किसी कंपनी के द्वारा दिया जाता है। यहाँ पे आपको ध्यान रखनी होगी कंपनी का रेटिंग अच्छी होनी चाहिए। NCD में निवेश करने के लिए कुछ फुल सर्विस ब्रोकर ही ये सर्विस प्रोवाइड करते हैं, इसलिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डीमेट अकाउंट ओपन करके NCD में निवेश कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आप Bond में भी निवेश करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से ही डीमेट अकाउंट ओपन करें, चूँकि हर एक डीमेट अकाउंट में Bond में निवेश करने का ऑप्शन नहीं मिलता है। Bond एक प्रकार से फिक्स रिटर्न के समान ही होता है। यहाँ पे आपको जो भी कंपनी के Bond लेते हैं उसमें आपको मालूम होता है कि कितना टाइम पीरियड के लिए आपको कितना रिटर्न मिल रहा है। Bond जारी करने वाली संस्था प्राइवेट, गवर्नमेंट या पब्लिक सेक्टर से भी हो सकती है। नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनियां भी Bond जारी करती है। बैंक भी आपको Bond के थ्रू इन्वेस्टमेंट का ऑप्शन देता है। Bond का रिटर्न अमूमन Fixed Deposit से थोड़ा ज़्यादा होता है।
यदि आप अपने इन्वेस्टमेंट पे कोई भी रिस्क लेना नहीं चाहते हैं तो Fixed Deposit आपके लिए बेस्ट हो सकता है। हालांकि Fixed Deposit पे सालाना जो रिटर्न होता है वो बहुत ही कम है। आज के डेट में आपको मैक्सिमम सात से साढ़े सात परसेंट का रिटर्न मिल रहा है। नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनियों का रिटर्न Fixed Deposit पे थोड़ा ज़्यादा होता है, इसलिए यहाँ पे आपको सीनियर सिटीजन के लिए आठ परसेंट तक का रिटर्न मिल सकता है। NPS यानी कि national pension scheme, अपने रिटायरमेंट के लिए फंड यदि आप एकत्रित करना चाहते हैं तो NPS आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। हालांकि ये शॉर्ट टर्म में यदि आप रिटर्न चाहते हैं तो इसके लिए बिल्कुल भी नहीं है। NPS में भी निवेश करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डीमैट अकाउंट ओपन करके निवेश कर सकते हैं। याद रखें कि NPS का करंट जो रिटर्न है वो नौ से बारह परसेंट के करीब है।
Kisan Vikas Patra यानी कि पैसे को डबल करने का सुरक्षित तरीका। यहाँ पे आपके पैसे 10 साल 4 मंथ में डबल होते हैं। करंट जो इंटरेस्ट है Kisan Vikas Patra पे वो 6.9% का है। Kisan Vikas Patra में निवेश करने के लिए 10 साल से एबव का कोई भी व्यक्ति पोस्ट ऑफिस या फिर कुछ चुनिंदा बैंक के माध्यम से निवेश कर सकता है। बेटी की शादी, एजुकेशन व कैरियर के लिए पैसे एकत्रित करना चाहते हैं तो सबसे बढ़िया स्कीम है sukanya samriddhi yojana. इस स्कीम के तहत फिलहाल 7.6% का इंटरेस्ट मिल रहा है। इस स्कीम के लिए बेटी का उम्र 10 साल से कम होनी चाहिए और 21 साल की उम्र होने पर इसकी मैच्योरिटी हो जाती है। मिनिमम इसमें आप 250 एनुअली, वहीं मैक्सिमम 1.5 लाख एनुअली आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। Insurance को भी आप एक इन्वेस्टमेंट प्लान के रूप में ले सकते हैं। हालांकि Insurance में आपको अलग-अलग प्लान्स में अलग-अलग बेनिफिट मिलते हैं, इसलिए इसमें आप इन्वेस्टमेंट करने से पहले प्लान्स की डिटेल्स ज़रूर चेक कर लें। ज़्यादातर Insurance Plans का रिटर्न नॉर्मल FD से कम या बराबर ही होता है। रिटर्न के लिहाज से देखें तो Insurance में आपके पैसे को डबल होने में 15 से 20 साल लगता है, जबकि नॉर्मल FD या फिर पोस्ट ऑफिस FD से डबल होने में 10-12 साल ही लगता है। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए Public Provident Fund में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। मैच्योरिटी यहाँ 15 साल पे होता है और इंटरेस्ट 7.1 का रहता है। Public Provident Fund में निवेश करना चाहते हैं तो बैंक या पोस्ट ऑफिस के माध्यम से निवेश कर सकते हैं। ULIP यानी कि यूनिट लिंक Insurance प्लान एक प्रकार का इन्वेस्टमेंट ऑप्शन है जिसमें आपको सेविंग के साथ साथ Insurance का भी ऑफर मिलता है। हालांकि ये प्लान इक्विटी मार्केट से जुड़ा हुआ रहता है, इसलिए यहाँ पे आपको फिक्स रिटर्न नहीं मिलता है।
एनएससी यानी कि national saving certificate post office का एक स्कीम है। यहाँ पे निवेश करके आप 6.8% का इंटरेस्ट अर्न कर सकते हैं, जिसकी मैच्योरिटी पाँच साल की होती है। इस स्कीम में आप मिनिमम एक हज़ार से इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं, मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है। वहीं इस स्कीम के माध्यम से आपको डेढ़ लाख तक की टैक्स बेनिफिट भी मिलती है। इन्वेस्टमेंट के लिहाज से रियल ई एस्टेट इन्वेस्टमेंट काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद साबित हो रहा है। रियल ई एस्टेट में इन्वेस्टमेंट करके न सिर्फ आप पैसिव इनकम कमा सकते हैं, बल्कि अब इसमें आपको इन्वेस्टमेंट करने के लिए ऑनलाइन भी बहुत सारे platform प्रोवाइड किए जा रहे हैं। रियल ई एस्टेट में इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं तो इसके लिए मैं अलग से एक वीडियो आपको प्रोवाइड कर दूंगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं मेंशन कर दूंगा। गोल्ड में निवेश करके भी बढ़िया मुनाफा कमाया जा सकता है, फिर वह फिजिकल गोल्ड हो या फिर digital. Sanwariya gold bond digital gold में निवेश करने का ही एक स्कीम है, जिसमें आपको फिक्स्ड रिटर्न मिलता है। इन्वेस्टमेंट व रिटर्न की बात हो तो Crypto को हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। यदि आप हायर रिस्क लेने में सक्षम हैं तो Crypto में निवेश करके आप बढ़िया मुनाफा कमा सकते हैं। हालांकि यहाँ पे कोई रूल व रेगुलेशन नहीं है, इसलिए यहाँ पे जोखिम भी आपका ज़्यादा है। इसके अलावा Crypto Fixed Deposit में इन्वेस्टमेंट करके आप 15 से 35% का फिक्स्ड इनकम जनरेट कर सकते हैं, जो कि Crypto Currency Fixed Deposit में ही आपको मिलता है।
करंट टाइम का सबसे पॉपुलर इन्वेस्टमेंट ऑप्शन जो है वो NFT इन्वेस्टमेंट है। यहाँ पे लोग लाखों करोड़ों रुपए कमा रहे हैं, लेकिन याद रहे कि यहाँ पे इन्वेस्टमेंट आप Crypto Currency के माध्यम से ही करते हैं और यहाँ पे अर्निंग भी बहुत ज़्यादा रहती है, लेकिन रिस्क और यहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी काफ़ी ज़्यादा होता है।
इन सब इन्वेस्टमेंट ऑप्शन के अलावे भी बहुत सारे ऐसे platform हैं जो आपको ग्रांटेड रिटर्न दे रहे हैं। उन्हीं में से एक है क्रेडमिंट। क्रेडमिंट अपने platform पे आपको 9 से 12% का तगड़ा रिटर्न देने का घोषणा करता है, परंतु आपको ऐसे पार्टिकुलर किसी भी platform पे इन्वेस्टमेंट करने से पहले उसके विश्वसनीयता को अवश्य जांच कर लेनी चाहिए, उसके रिव्यू चेक कर लेनी चाहिए। और मेरा सुझाव है इन पार्टिकुलर platform से जहां तक हो सके दूर ही रहें, ज़्यादा के लालच में ना आएँ। ग्रांटेड रिटर्न के बहुत सारे ऑप्शन हैं। तो आज के जितने भी ऑप्शन मैंने इन्वेस्टमेंट के बताए उनमें से किसी भी ऑप्शन पे आपको डीपली जानकारी चाहिए तो कमेंट करें, उसके ऊपर मैं कोशिश करूंगा बहुत जल्द आपके लिए वीडियो लाने का। वीडियो में दिए गए कंटेंट पसंद आए हों तो लाइक करें, चैनल पे पहली बार आए हों तो सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। हो सकता है आपके दोस्त को फाइनेंशियल गोल अचीव करने में इस कंटेंट की आवश्यकता हो। धन्यवाद।